Hi developers, welcome back to code step by step. मैं हूं anil Sidhu और Node JS के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं CRUD operation with file system. CRUD operation with database भी होता है, वो हम लोग बाद में पढ़ेंगे जब डेटाबेस के साथ में कनेक्टिविटी वगैरह कर लेंगे। यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है, C for create, read, update और डिलीट। ये चार ऑपरेशंस, अ, इंपॉर्टेंट होते हैं। जब भी हम लोग कोई भी लाइब्रेरी, फ्रेमवर्क या लैंग्वेज सीखते हैं तो ये तीन चार ऑपरेशन हम लोग डेफिनेटली करके देखते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या क्या करने वाले हैं, सबसे पहले फाइल क्रिएट करेंगे। I know कि हम लोग पहले भी, मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ कि फाइल किस तरीके से क्रिएट करते हैं, बट ये कर्ड का पार्ट है तो फिर से बता दूंगा, हार्डली, अ, बीस से पच्चीस सेकंड लगेंगे इसके अंदर। फिर फाइल को रीड करेंगे, अपडेट करेंगे, रीनेम करेंगे, डिलीट करेंगे। रीनेम, फाइल को रीनेम करना कर्ड का पार्ट नहीं होता, बट सिमिलर प्रोसेस है, आपको पता होना चाहिए, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया। और लास्ट में इंपॉर्टेंट Interview Question. एक चीज़ और, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने कमेंट्स, अ, डेफिनेटली आपके रिव्यूज़ कमेंट सेक्शन के अंदर डालना। इससे क्या होता है, जब आप ज़्यादा कमेंट करते हो, ज़्यादा लाइक करते हो ना, तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाती है, ज़्यादा लोग देखते हैं, तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है वीडियोज़ बनाने का। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जब भी हम लोग, अ, file system के साथ में काम करते हैं तो हमें एफ एस मॉडल को इंपोर्ट करना होता है। सो यहाँ पे लेंगे const F S is require file system. Alright, so file जब क्रिएट करते हैं तो उसके लिए हमारे पास फंक्शन होता है ऑलरेडी एफ एस के अंदर, which is create file with sync. यहाँ पे मैं फाइल का नाम डालूंगा, लेट से मैंने यहाँ पे डाल दिया एप्पल डॉट टी एक्स टी, और यहाँ पे जो मैं कंटेंट डालना चाहता हूँ, जैसे कि this is a simple text file. Simple, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। बट अभी यहाँ पे एक, अ, प्रॉब्लम है, अगर मैं डायरेक्टली इसको यूज़ करूँगा तो ये जो फोल्डर है ना, ये जो फाइल है, ये कहाँ बनेगी, मेरे रूट वाले फोल्डर के ऊपर बनेगी। बट मैं चाहता हूँ कि एक मेरे पास एक कर्ड नाम से एक ऑलरेडी फोल्डर है उसके अंदर बने, तो वो मुझे क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मुझे पाथ वाला मॉडल भी इंपोर्ट करना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट है, लास्ट वाली वीडियो मैंने आपको बता दिया था पाथ, और यहाँ पे हम लोग रिक्वायर करेंगे पाथ को इस तरीके से, ठीक है। और, अ, अब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जो file system है ना, जो फाइल है, इसके साथ में हमें पाथ भी डालना पड़ेगा। तो पाथ हम किस तरीके से डाल सकते हैं, डायरेक्टली आप यहाँ पे इस तरीके से डाल सकते हो, बैकटिक्स ले लो, आपको डायरेक्टली बता देता हूँ मैं, यहाँ पे बैकटिक्स लो, कोट्स, ये लेटेस्ट तरीका होता है एक्मा सिक्स, सिक्स, अ, सिक्स के तरीके से। चाहो तो आप पुराने तरीके से भी कर सकते हो, बट ये लेटेस्ट तरीका है। यहाँ पे आप लोग डालोगे पाथ, और एक्चुअली पाथ ना मुझे भी कंप्लीट बनाना है, ये कंप्लीट पाथ भी बनानी है। मैं यहाँ पे एक, एक और कॉन्स्ट लेता हूँ, डी आई आर पाथ, और यहाँ पे लिखता हूँ मैं पाथ डॉट ज्वाइन, यहाँ पे जो फर्स्ट पैरामीटर होगा उसमें लिखता हूँ अंडरस्कोर अंडरस्कोर डायरेक्टरी, ये करंट डायरेक्टरी का पाथ दे देगा। उसके बाद में अगर कोई हमारे पास अंदर कोई फोल्डर है, जैसे कि कर्ड हमने फोल्डर बनाया, ये हमने बना दिया। तो अब ये इसका कंप्लीट पाथ दे देगा इस वाले फोल्डर का। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा dir path और उसके बाद में मेरी फाइल का नाम which is apple dot T X T, ठीक है। इस वाली जो ये, अ, पाथ और, अ, फाइल नेम है ना, बार बार जरूरत पड़ेगी अपडेट करने में, रीड करने में, तो इसको मैं एक ऑलरेडी कांस्टेंट में ले लेता हूँ इस तरीके से। यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे फाइल पाथ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ और मैं डायरेक्टली यहाँ पे अब वेरिएबल को यूज कर लूंगा। सिंपल है, कोड भी थोड़ा सा सिंपल लगेगा हमें। अब मैं यहाँ पे टर्मिनल ओपन करता हूँ और फाइल को क्रिएट करता हूँ। तो ये पहले और, और कमांड चली हुई है, यहाँ पे लिखता हूँ नोड index dot J S और जैसे मैं इसको रन करता हूँ आप देखोगे कि एक फाइल हमारी क्रिएट हो जाएगी, यहाँ पे हो चुकी है। इसके अंदर हमारा कंटेंट भी सेम आ गया है। परफेक्ट, हमने एक फाइल बना ली। अब हमें इस फाइल को रीड करना है। जब मैं रीड करूंगा तो मैं इस वाले कोड को कमेंट कर देता हूँ। हटा क्यों नहीं रहा, कमेंट क्यों कर रहा हूँ, बिकॉज मैं ये वाला कोड गिटहब के ऊपर डालूंगा। हो सकता है आपको इस कोड की जरूरत हो तो यहाँ से आप रेफरेंस ले पाओगे, इसलिए मैं इसको कमेंट कर रहा हूँ। अब आपको फाइल क्या करना है, रीड करनी है। तो सिंपली लिखोगे F S dot read file और रीड फाइल के अंदर हम लोग क्या करेंगे, हमारा फाइल का पाथ डाल देंगे which is D I R path, sorry file path, not D I R path, file path, because हमें फाइल का पाथ चाहिए। उसके बाद में, अ, यहाँ पे आप डालोगे एक सेकंड जो फंक्शन होता है वो होता है, अ, कॉल बैक फंक्शन। तो यहाँ पे सबसे पहला पैरामीटर होता है इसके अंदर एरर और सेकंड वाला होता है इसके अंदर आप इसमें कुछ भी लिख सकते हो, आइटम डाटा जो भी आप लिखना चाहो तो इस तरीके से लिख सकते हो। और हम यहाँ पे फाइल रीड हो जाएगी कंसोल डॉट लॉग। अभी जब मैं इसको रन करूंगा ना तो आपको ये कंसोल डॉट लॉग के अंदर आउटपुट दिखेगा ना, थोड़ा अजीब दिखेगा, थोड़ा वियर्ड दिखेगा। दिखाता हूं मैं, आप बोलोगे बफर क्या आ गया, ये है Interview Question जो हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे। बट सबसे पहले इसको रिजोल्व कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। यहाँ पे एक और पैरामीटर आ सकता है इन द मिडल, वो है वो और वो स्ट्रिंग में रहेगा U T F eight. और अब इसको हम लोग रन करेंगे तो ये देखो आपको this is a simple text file वाला जो कंटेंट था इस फाइल में वो हमें रीड हो चुका है। परफेक्ट। अब मैं इसको कमेंट कर देता हूँ फिर से बिकॉज दोनों परफेक्टली चल गए। अब आते हैं थर्ड ऑपरेशन के बाद में। अगर एक फाइल को अपडेट करना हो, एफ एस डॉट किस फाइल को हमें अपडेट करना है, अच्छा अपेंड करते हैं सबसे पहले, अपेंड फाइल, और किसको करना है वही हमारे पास फाइल पाथ है उसको डालूंगा मैं यहाँ पे क्योंकि सेम फाइल है, ठीक है। और इसके अंदर अपडेट मुझे करना क्या है, लेट्स से कि मैं कुछ नया टेक्स्ट ऐड करना चाहता हूँ और यहाँ मैं लिख देता हूँ and file name is apple dot T X T ठीक है, ये मैं इसमें अपेंड करना चाहता हूँ। अब क्या होगा, ये पहले वाला टेक्स्ट और जो मैंने भी टेक्स्ट ऐड करा है वो दोनों के दोनों अपेंड हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद में फिर से जो सेकंड पैरामीटर रहता है इस, इसके अंदर एक और, वो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं। इसके अंदर ना आइटम नहीं होता, बस जस्ट सिंपली होता है ई आर आर। अगर एरर आ रहा है तो पता चल जाएगा, अगर नहीं आ रहा तो हमें पता चल जाएगा। सो हम यहाँ पे सिंपली लिख सकते हैं इफ अगर हमारे पास एरर है, इसे एरर होता है तो पता चलेगा, नोट लगा दूंगा, इसका मतलब अगर एरर नहीं है तो कंसोल डॉट लॉग लगा देंगे और यहाँ पे आ देंगे, लगा देंगे फाइल इज अपडेटेड। क्लीन करता हूँ फिर से कोड को, रन करूंगा कमांड को, फाइल इज अपडेटेड आ गया, दैट मीन्स इसके अंदर अपडेट हो चुका। और यह देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ठीक है, हमने स्पेस नहीं लगाया और इसको मैं इस तरीके से अपडेट नहीं करता हूँ, ऐसे कर देता हूँ। यहाँ पे आएगा this is a simple text file and file name is apple dot T X T. जो हमने अपडेट करा था उसके अंदर अपडेट हो गया, परफेक्ट। अगर आप इसको एक बार दोबारा चला दोगे ना तो ये फिर से अपेंड हो जाएगा इसके अंदर, अब ये दो बार आ गया, ठीक है। तो इसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और अब हम लोग इसको भी वापस सेम तरीके से कमेंट कर सकते हैं बिकॉज ये वाला ऑपरेशन परफॉर्म हो चुका है। अब हम इसको रीनेम करके देखते हैं। पहले मैं डिलीट क्यों नहीं कर रहा, डिलीट कर दी फाइल तो फिर रीनेम कैसे करूँगा, इसीलिए तो मैं रीनेम ऑपरेशन बीच में लेके आ रहा हूँ। इवन ये कर्ड का पार्ट है भी नहीं। यहाँ पे मैं यहाँ पे सिंपली लिखूंगा फाइल पाथ और उसके बाद में जो मैं नया पाथ अपडेट करना चाहता हूँ। अब मैं नया पाथ अपडेट करना चाहता हूँ तो उसका फाइल के साथ साथ मुझे पाथ भी देना पड़ता है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ लेट से एप्पल की जगह मैं कर देता हूँ फ्रूट डॉट टी एक्स टी, ठीक है। और सेम तरीके से जैसा कि हमारा यहाँ पे एक एरर आया था, पैरामीटर था, वो भी आप ले सकते हो। यहाँ पे लिखता हूँ एक एरो फंक्शन और यहाँ पे इसके अंदर लिखेंगे सिंपली ई आर आर और यही लाइन को लाइन कॉपी कर लेता हूँ मैं बिकॉज सेम ही है। एंड आप लिख देता हूँ फाइल नेम इज अपडेटेड और यहाँ पे आते हैं, रन करता हूँ, फाइल नेम इज अपडेटेड। ये फाइल यहाँ पे एप्पल वाली डिलीट हो चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रूट नाम से फाइल क्रिएट, एक नई फाइल आ चुकी है यहाँ से, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे हमारे पास एक फ्रूट की नई फाइल आ गई, ग्रेट। अब लेट्स से कि मैं इस फाइल को डिलीट ही करना चाहता हूँ एट द लास्ट, सो इसको भी फिर हमें कमेंट करना पड़ेगा। इसको मैं कमेंट कर देता हूँ सिंपली इस तरीके से और यहाँ पे लिखता हूँ मैं F S dot unlink sync और यहाँ पे फाइल का नाम, फाइल का नाम मैं क्या डालूंगा यहाँ पे पाथ जी नहीं, इस बार नहीं, क्योंकि यहाँ पे फाइल का नाम अब एप्पल वाला नहीं रहा है, अब फाइल का नाम चेंज हो चुका है, फाइल का नाम फ्रूट्स हो चुका है, ठीक है। सो ये वाली फाइल का पाथ डालेंगे हम यहाँ पे।
और अब मैं इसको फिर से रन करूंगा और जैसे मैंने इसको रन करा ये फाइल यहाँ से डिलीट हो गई। सो ऑल द वे हमारे सारे सारे ऑपरेशन हो चुके हैं। बफर क्या होता है, ये एक Interview Question था हमारा। बफर का सिंपली मतलब होता है एक टेम्परेरी मेमोरी लोकेशन। जब भी हम लोग फाइल क्रिएट करते हैं, कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं file system के ऊपर, Node JS को थोड़ी सी मेमोरी चाहिए होती है, जैसे कि हमारी रैम चाहिए होती है ना हमारे सिस्टम में कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए, वैसे ही नोड को थोड़ी सी एक मेमोरी चाहिए होती है ताकि वो अपने परफॉर्म, अ, कर सके, अ, ऑपरेशन को कर सके, और उसी को हम लोग बोलते हैं buffer. Thank you so much for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है वीडियोस में, पंखे तक बंद करने पड़ते हैं, ऐसी छोड़ो पूरी बॉडी पसीने में आ जाती है। Thank you so much.